मेरे प्यारे देशवासियों, मन की बात की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मुझसे ज्यादा आप सबका योगदान रहता है। अभी मैंने माई गॉव में एक पोस्ट देखी जो चेन्नई के थिरु R Guruprasadh जी की है। उन्होंने जो लिखा है वो जानकर आपको भी अच्छा लगेगा। उन्होंने लिखा है कि वो मन की बात प्रोग्राम के रेगुलर लिसनर है। Guruprasadh जी की पोस्ट से अब मैं कुछ पंक्तियां कोट कर रहा हूं। उन्होंने लिखा है, जब भी आप Tamil Nadu के बारे में बात करते हैं तो मेरा इंटरेस्ट और भी बढ़ जाता है। आपने तमिल भाषा और तमिल संस्कृति की महानता, तमिल त्योहारों और Tamil Nadu के प्रमुख स्थानों की चर्चा की है। Guruprasadh जी आगे लिखते हैं कि मन की बात में मैंने Tamil Nadu के लोगों की उपलब्धियों के बारे में भी कई बार बताया है। थिरुकुरल के प्रति आपके प्यार और थिरुवल्लुवर जी के प्रति आपके आदर का तो कहना ही क्या। इसलिए मैंने मन की बात में आपने जो कुछ भी Tamil Nadu के बारे में बोला है उन सबको संकलित कर एक ई-बुक तैयार की है। क्या आप इस ई-बुक को लेकर कुछ बोलेंगे और इसे नमो ऐप पर भी रिलीज करेंगे? धन्यवाद। ये मैं Guruprasadh जी का पत्र आपके सामने पढ़ रहा था। Guruprasadh जी, आपकी ये पोस्ट पढ़कर बहुत आनंद आया। अब आप अपनी ई-बुक में एक और पेज जोड़ दीजिए। नान तमिल कला चाराक्तिन पेरिय अभिमानी, नान उलगतलय पलमयान तमिल मोलियन पेरिय अभिमानी। उच्चारण का दोष अवश्य होगा, लेकिन मेरा प्रयास और मेरा प्रेम कभी भी कम नहीं होगा। जो तमिल भाषी नहीं है उन्हें मैं बताना चाहता हूं, Guruprasadh जी को मैंने कहा है, मैं तमिल संस्कृति का बहुत बड़ा प्रशंसक हूं। मैं दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमिल का बड़ा प्रशंसक हूं। साथियों, हर हिंदुस्तानी को विश्व की सबसे पुरातन भाषा हमारे देश की है, इसका गुणगान करना ही चाहिए, उस पर गर्व महसूस करना चाहिए। मैं भी तमिल को लेकर बहुत गर्व करता हूं। Guruprasadh जी, आपका ये प्रयास मेरे लिए एक नई दृष्टि देने वाला है, क्योंकि मैं मन की बात करता हूं तो सहज सरल तरीके से अपनी बात रखता हूं। मुझे नहीं मालूम था कि इसका ये भी एक एलिमेंट था। आपने जब पुरानी सारी बातों को इकट्ठा किया तो मैंने भी उसे एक बार नहीं बल्कि दो बार पढ़ा। Guruprasadh जी, आपकी इस बुक को मैं नमो ऐप पर जरूर अपलोड करवाऊंगा। भविष्य के प्रयासों के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।